हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है ख्वाहिश। रोली जैसे ही अपनी सहेली शोभा को अपनी शादी तय होने की खबर सुनाई, शोभा जोर से सहेली को बाहों में भरते हुए बोली, कांग्रेचुलेसन मेरी प्यारी सहेली अब दुल्हनिया बनेगी। लेकिन रोली उतनी खुश नहीं दिख रही थी। क्या हुआ, तू खुश नहीं है? तुझे लड़का पसंद नहीं है क्या? शोभा रोली की उदासी का कारण जानना चाही। अरे नहीं, रचित तो बहुत अच्छा है, लेकिन शोभा मुझे ससुराल के नाम से डर लगता है। ससुराल में सब कुछ मायके जैसा क्यों नहीं हो सकता? क्या सास बहू ननद भाभी का रिश्ता प्यारा नहीं हो सकता? मेरी ख्वाहिश यही है कि जैसा प्यारा मेरा मायका है वैसा ही प्यारा मेरा ससुराल हो। रोली अपनी ख्वाहिश बताते हुए बोली, वो तो तुम पर निर्भर करेगा कि तुम ससुराल में कैसा सामंजस्य बैठा पाती हो। तुम चाहो तो अपनी ख्वाहिश ज़रूर पूरा कर सकती हो। शोभा रोली को विश्वास दिलाते हुए कही। एक सप्ताह बाद रोली की शादी थी। घर में काफ़ी जोर शोर से शादी की तैयारी चल रही थी। रोली के घर में उसके मम्मी पापा और बड़े भैया गौरव थे। सभी की लाडली थी रोली। कपड़े, ज्वेलरी सब कुछ रोली के पसंद का हो रहा था। लेकिन रोली को एक ही चिंता सता रही थी कि क्या उसे जितना प्यार माँ पापा भैया से मिल रहा है उसे ससुराल के सदस्यों से भी उतना प्यार मिल पाएगा। एक सप्ताह तैयारियों में कैसे कट गया पता भी नहीं चला। वो दिन भी आ गया जब रोली अपने मन में ख्वाहिश और डर लिए ससुराल आ गई। ससुराल में भी नई बहू के स्वागत की बहुत सारी रस्में की गईं। ससुराल में उसके सास ससुर के अलावा एक बड़ी ननद संध्या थी। संध्या को तीन माह की बेटी थी। पहली डिलीवरी थी, इसलिए मायके में ही कुछ दिनों से थी और जब तक बेटी थोड़ी बड़ी नहीं हो जाती मायके में ही रहेगी। बेटी बहुत कमज़ोर पैदा हुई थी और सिजेरियन से हुई थी, इसलिए माँ बेटी का बहुत ख्याल रखा जाता था। रोली के ससुर आलोक जी रिटायर हो चुके थे। वो शांत स्वभाव के थे। बस उन्हें समय पर चाय नाश्ता खाना मिल जाए और खासकर पेपर में देर नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा उन्हें किसी चीज़ से मतलब नहीं था। घर के अंदरूनी मामले में ज़्यादा दखल अंदाजी करना पसंद नहीं था। लेकिन रोली की सासू माँ रामसती जी कड़क मिजाज की थीं। हर काम उनको समय पर चाहिए होता था। इतना आकलन तो रोली ससुराल के रस्मों के दौरान ही कर ली। रस्म खत्म होने के बाद धीरे धीरे शादी में आए रिश्तेदार भी वापस चले गए। अब घर में रामसती जी, आलोक जी, संध्या, उसकी बेटी, रोली और रचित थे। आज रोली की पहली रसोई थी। रोली पहले दिन से ही अपनी ख्वाहिश पूरा करने की कोशिश में लग गई। उसने पूरी तन्मयता से खीर बनाई। डाइनिंग टेबल पर जब आलोक जी को खीर परोस रही थी तभी रामसती जी की कड़क आवाज़ ने रोली की हाथ रोक ली। बहू, खीर में क्या चीनी डाली हो? रोली ठिठक गई, हाँ में सिर हिलाई। एक बार पूछ तो लेती, तेरे ससुर जी को डायबिटीज है, उनके लिए बिना चीनी का ही खीर निकाल लेती।
रामसती जी बोली, लेकिन दादी ने तो कुछ कहा ही नहीं, वो ही तो बोली थी खीर बनाने को। रोली डरते डरते बोली, ये लो, ये तो आते ही मुझ पर इल्ज़ाम लगाने लगी। अरे मुझे याद नहीं रहा तो तुम पूछ लेती कि सबका एक जैसा बनाना है या अलग। मुझे नहीं खाना कोई खीर वीर। संध्या चिल्लाते हुए बोली और उठकर अपने कमरे में चली गई। किसी ने बताया ही नहीं तो बहू को कैसे पता होगा। अब ज़्यादा इस बात को बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा मीठा खाने से कुछ नहीं होगा। मैं तो बहू के हाथ की खीर ज़रूर खाऊंगा। आलोक जी माहौल को ठीक करने की कोशिश किए और एक चम्मच खीर खाते हुए बोले, वाह, खीर तो बहुत स्वादिष्ट बना है। हाँ तो खाओ ना, मेरी बेटी ही नहीं खाई तो मैं खाकर क्या करूँगी। रामसती जी भी गुस्से से उठकर चली गईं। पहला ही दिन सब कुछ गड़बड़ हो गया। कमरे में रोली उदास बैठी सोच रही थी कि क्या ऐसे माहौल में मैं अपने प्यारे परिवार की ख्वाहिश पूरा कर पाऊंगी। रचित उसे बाहों में भरते हुए बोला, इतनी सी बात से इतना उदास, तुम्हारा उदास चेहरा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अरे अपने पतिदेव के बारे में भी सोचो, सास ननद नाराज़ हो गई तो उसकी सज़ा क्या मुझे मिलेगी? मुझसे भी तो पूछो मुझे खीर कैसी लगी। भाई मुझे तो बहुत स्वादिष्ट लगी। रचित रोली को समझाते हुए बोला, देखो रोली, कहीं भी एडजस्ट करने में थोड़ा समय लगता है। अभी तुम इस नए माहौल में आई हो, धीरे धीरे यहाँ के लोग तुम्हारे स्वभाव से और तुम यहाँ के लोगों के स्वभाव से परिचित हो जाओगी, फिर कोई समस्या नहीं होगी। तुम ये सब छोटी छोटी बातों से परेशान मत हुआ करो। पति की समझदारी भरी बातों से और प्यार से रोली को बहुत राहत मिली। एक महीना होने को आया था रोली को ससुराल में। रोली धीरे धीरे सबकी पसंद जान गई थी। आलोक जी को सुबह सुबह चाय के साथ पेपर पहुंचा देती। उनको डायबिटीज़ था तो उनके लिए हरी सब्जी कम तेल मसाले वाली बनाती। तीनों टाइम वो रोटी ही खाते थे तो उनके लिए रोटी बनाती। संध्या का ऑपरेशन हुआ था तो उसे चावल दाल या मूंग दाल की खिचड़ी चाहिए होती थी। बनाने से पहले एक बार पूछ जरूर लेती थी। रामसती जी को ईश्वर की कृपा से ज़्यादा बीमारी नहीं थी, सिर्फ बीपी की गोली खाती थीं तो उन्हें सादी सब्जी अच्छी नहीं लगती, उन्हें चटपटा सब्जी चाहिए था। बचे उनके पतिदेव तो उन्हें भी चटपटा सब्जी ही चल जाता था। रामसती जी और रचित के लिए एक तरह की ही सब्जी बना लेती थी। सबके पसंद का खाना बनाना, घर का और कामों में रोली इतना परेशान रहती कि उसे अपना ख्याल रखने का समय ही नहीं मिलता। मदद करने के लिए शारदा थी, जबकि रोली के आने से पहले शारदा ही घर का सारा काम करती और खाना भी बनाती थी। शारदा ने खुद रोली से कही कि भाभी, आपके आने से पहले चाची जी किचन में ही रहती थीं। जब तक खाना नहीं बनता चाची जी किचन से जाती नहीं थीं। लेकिन रोली के आने के बाद रामसती जी तो किचन का रास्ता ही भूल गईं और भूलती भी क्यों नहीं, इशारे पर नाचने वाली बहू जो मिल गई थी। नचा तो लेती थी रोली को, लेकिन उसके हर काम में कोई ना कोई कमी ज़रूर निकाल देती। कभी भी प्यार से ये नहीं कहती कि बहू आज तुमने खाना बहुत अच्छा बनाया है। ना ही कभी संध्या कहती कि भाभी आपने मेरे लिए इतनी मेहनत की।
जिसके लिए रोली के कान तरसते रहते। रचित चाहता कि जब वो ऑफिस से आए तो उसकी नई नवेली दुल्हन सज धज कर उसका इंतजार करे। लेकिन रोली को इतनी फुर्सत ही कहाँ मिलती थी कि वह साज श्रृंगार की तरफ ध्यान दे। रात तक इतनी थक जाती कि रचित से ढंग से बात भी नहीं कर पाती। रचित चाहता था कि वो अपनी पत्नी से दिन भर में ऑफिस में कुछ अच्छी घटनाओं के बारे में बात करे, ऑफिस में दोस्तों ने कैसे मजाक किया उसके बारे में बात करे। लेकिन दिन भर की थकान के बाद रोली को रचित की बातें सुनने की हिम्मत ही कहाँ बचती थी। इस तरह चार महीने बीत गए। आज रविवार था। रचित बहुत मन से मूवी का प्रोग्राम बनाया और रोली से कह दिया कि जाकर माँ को बोल दो कि आज हम लोग बाहर जा रहे हैं, आज खाना शारदा से बनवा लें। रोली रामसती जी को बोली तो रामसती जी सुनते ही भड़क गईं, क्या आज ही तुम लोगों को बाहर जाना है? आज सोमेश बाबू आ रहे हैं तो तुम लोगों को बाहर जाना है। रचित जानता था माँ रोली को इजाज़त नहीं देंगी। इसीलिए वो खुद ही आकर बोला, मम्मी पहले भी जीजू आते थे तो शारदा ही खाना बनाती थी ना, तो आज भी बना लेगी। तू तो जोरू का गुलाम हो गया है। आज पाँच महीने बाद वो बेटी को देखने आ रहे हैं, तुम लोगों को उनके आने की कोई खुशी तो है नहीं, बाहर का प्रोग्राम बनाकर रखे हो। संध्या गुस्साते हुए बोली, तो दीदी तुम क्यों नहीं बना लेती? इतने दिन हो गए ऑपरेशन के, अब भी क्या तुम पेशेंट ही हो? मैं क्या देख नहीं रहा? रोली दिन रात तुम लोगों की सेवा में लगी रहती है, इसके बदले तुम लोग उससे दो मीठे बोल तो बोल नहीं सकती। सिर्फ ताने ही देती रहती हो। रचित रोली का पक्ष लेते हुए बोला। बात बिगड़ते देख रोली रचित से बोली, सही ही तो कह रही हैं मम्मी जी। पहले मैं नहीं थी तो मेहमान नौकरों का हाथ का खाना खाते थे, लेकिन अब सही तो नहीं लगता ना, घर में मेहमान आ रहे हैं और हम लोग बाहर जाएं, फिर कभी चलेंगे ना। रामसती जी रोने का नाटक करते हुए बोली, सही कहते हैं लोग, शादी के बाद बेटा अपना नहीं रहता। रोली और रचित अपने रूम में चले गए। वहाँ जितनी ज़्यादा देर रुकते उतना ही नाटक होता। शाम तक सोमेश पहुँच गए। रोली मेहमान की तैयारी में कोई कसर नहीं छोड़ी। चाय के साथ पकौड़े बनाई, फिर खाने में पूड़ी, दो सब्जी, खीर, मिठाई सारी तैयारी की थी। सोमेश चाय नाश्ता कर पहले तो बेटी के साथ जी भरकर खेले। सबसे बातचीत करने के दौरान महसूस किए कि रचित का मूड कुछ ठीक नहीं है। दोपहर के विवाद की वजह से रचित का मूड अब भी खराब था। सोमेश और रचित में अच्छी बनती थी। दोनों साला जीजा घंटों बात करते थे। रात के खाने के बाद सोमेश रचित से बोले, चलिए साले साहब थोड़ा बाहर टहल कर आते हैं। रचित का मूड नहीं होने पर भी जीजू को मना नहीं कर पाया। रास्ते में मौका पाकर सोमेश रचित से पूछे, क्या हुआ, कोई परेशानी है? रचित के दुखते नब्ज पर हाथ रखते ही वो अपना दिल खोलकर रख दिया। वो अपना सारा दर्द कि कैसे रोली परिवार में सबका प्यार पाने की ख्वाहिश में अपने आप को पूरी तरह झोंक दी है। मम्मी और संध्या इस बात का गलत फ़ायदा उठा रही हैं। रोली की इतना सा भी समय नहीं रहता कि मैं उससे कुछ बात भी कर सकूं। शादी के बाद आज तक हम लोग कभी साथ बाहर नहीं गए।
मम्मी को जरा भी एहसास नहीं है कि हमारी नई नई शादी हुई है तो हमारी भी कुछ ख्वाहिशें हैं, साथ बात करने की, साथ समय बिताने की। सोमेश रचित से बोले, चिंता मत करो, मैं बात करता हूँ मम्मी जी से। दूसरे दिन सोमेश राम सती जी से बोले, मम्मी जी, रोली सिर्फ आप लोगों का प्यार पाने की ख्वाहिश में दिन रात आप लोगों की सेवा करती है, तो आप लोगों को भी तो उसका ख्याल रखना चाहिए। उसका नहीं तो अपने बेटे की ख्वाहिश का तो ख्याल करती। क्या आज तक उन लोगों को कभी बाहर भेजा है आपने? साथ घूमने फिरने के लिए? और संध्या तुम, क्या रोली तुम्हारी नौकरानी है? ऑपरेशन का बहाना बनाकर बेड पर पड़ी रहती हो, ना अपना काम करती हो और ना बच्ची का। सोचो अगर तुम्हारे साथ ऐसा होता तो क्या तुम्हें अच्छा लगता? आप ही बताइए मम्मी जी, अगर आपकी बेटी के साथ ससुराल में रोली जैसा व्यवहार होता तो क्या आपको अच्छा लगता? तो रोली के साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं? रोली ससुराल में मायके जैसा प्यार पाने के लिए तो उतना की जितना कोई मायके में भी नहीं करता। ससुराल तो ससुराल रहा, मायका कैसे बन पाएगा? राम सती जी और संध्या को अपनी गलती का एहसास हुआ, महसूस की कि सच में उन लोगों ने रोली साथ बहुत नाइंसाफ़ी की है। रोली जो बाहर खड़ी थी, राम सती जी पास बुलाई और बोली, पता नहीं बहू मुझसे ऐसी गलती कैसे हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मुझे संध्या और तुम में कोई फ़र्क नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ़ कर दो बहू। रोली को गले लगाते हुए बोली। संध्या भी बोली, भाभी मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, एक पल के लिए भी नहीं सोची कि अगर मेरे साथ ऐसा कुछ होता तो मुझे कितना बुरा लगता। रोली बोली, कैसी बातें आप लोग कर रही हैं, मुझे कोई शिकायत नहीं है, आप लोगों का प्यार मिले इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। सोमेश जीजू, आपसे किसने कह दिया कि मुझे घर के कामों से परेशानी है, मैं घर में अपने माता पिता की सेवा नहीं करूँगी तो क्या करूँगी? अब रहने भी दो बहू, तुम सच में मेरी बेटी हो, मेरे लिए संध्या और तुम में अब कोई फ़र्क नहीं है। सोमेश संध्या से बोला, हम लोगों को कल जाना है, तैयारी कर लो। वहाँ दादी भी अपनी पोती के साथ खेलने के लिए बेताब हैं। दूसरे दिन संध्या सोमेश अपनी बेटी के साथ जाने लगे तो रोली सोमेश से बोली, जीजू मेरे ससुराल में बड़े भाई की कमी थी, वो भी अब पूरी हो गई। अगले रविवार रामसती जी रोली और रचित से बोली, तुम लोगों को बाहर घूमने जाना है तो जाओ, खाना शारदा बना लेगी। रोली बोली, नहीं मम्मी जी, मैं आकर बना लूँगी। रोली रचित को और नाराज़ नहीं करना चाहती थी। दोनों शाम में मूवी देखने गए। आज रोली बहुत खुश थी। सोमेश के समझाने से राम सती जी में पूरा परिवर्तन आ गया था। उसका मायके जैसा प्यार ससुराल में पाने की ख्वाहिश पूरी हो गई। रचित के प्यार ने उसकी ज़िंदगी को और भी खूबसूरत बना दिया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं दोस्तों अगली कहानी में, तब तक के लिए धन्यवाद।